नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो MotorBerg. तो रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ignis के प्रोस के बारे में, यानी कि उसके अच्छी चीज़ों के बारे में बताया था। इस वीडियो में मैं इस कार के खामियों के बारे में बताऊंगा, यानी कि इसके Cons के बारे में। तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कमी दोस्तों मुझे इसके इंसुलेशन में देखने को मिली है। तो कार का जो ओवरऑल इंसुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बेहतर हो सकता था, क्योंकि कार के कैबिन के अंदर बहुत ज़्यादा रोड नॉइज़ आती है। तो एक छोटा सा वीडियो क्लिप मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अब तो अभी यहाँ पर जो भी आपने साउंड सुना ना, ये एक्चुअल में कोई इंजन नॉइज़ या फिर एसी की नॉइज़ नहीं है, ये सिर्फ रोड नॉइज़ है जो कि टायरों से आती है। तो रोड नॉइज़ इसमें ज़रूर से आपको सुनाई देगा पुअर इंसुलेशन की वजह से। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो दूसरी कमी है सस्पेंशन के सेटअप में देखने को मिली है। अभी इस कार में आपको थोड़ा सा स्टिफ सस्पेंशन मिलता है। अभी मुझे मालूम है कि स्टिफर सस्पेंशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है स्टेबिलिटी के हिसाब से, अ, क्योंकि इस गाड़ी में आपको थोड़ा सा टॉल बॉय डिज़ाइन मिलता है। सेकेंडली ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ज़्यादा है, तो बॉडी रोल का अवॉइड करने के लिए यहाँ पर स्टिफर सस्पेंशन का यूज़ किया गया है। लेकिन फिर भी अगर आपकी रनिंग खराब रास्तों में बहुत ज़्यादा है तो आपको एक कंफर्टेबल राइड ये कार प्रोवाइड नहीं करेगी। तो अगर आप इस कार को स्पीड ब्रेकर्स के ऊपर, गड्ढों में या फिर कच्चे रास्तों में चलाओगे तो अंदर बैठने वाले पैसेंजर और ड्राइवर को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर झटका महसूस होता है इसमें। तो यही एक छोटी सी दिक्कत है स्टिफर सस्पेंशन की। इसके बाद दोस्तों मुझे इस कार की जो इंटीरियर फिट एंड फिनिश है वो भी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। अभी अंदर जो आपको प्लास्टिक मटेरियल मिलता है उसके हिसाब से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, प्राइस के हिसाब से अच्छी खासी क्वालिटी आपको मिलती है। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो फिट एंड फिनिश है ना कुछ जगह पर, स्पेशली इसके डोर पैनल्स पर, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि डोर पैनल्स पर कुछ ऐसे गैप्स मौजूद है जिसके वजह से लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़ आ सकती है। अभी तक तो थोड़ा सा जो रैटलिंग साउंड है वो मैंने इसके डोर पैनल से एक्सपीरियंस किया है। ज़्यादा ये रैटल नहीं करती, लेकिन थोड़ा सा हल्का सा रैटलिंग नॉइज़ मैंने यहाँ पर नोटिस किया है इसके डोर पैनल से। तो यहाँ पर ज़रूर से जो ओवरऑल फिट एंड फिनिश है ना वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो सकती थी। इसके बाद दोस्तों जो चौथी कमी है ना वो मुझे इसके विजिबिलिटी में देखने को मिली है। अ, अभी जो सामने की विजिबिलिटी है ना, मतलब जो सामने की विंडशील्ड में जो आपको विजिबिलिटी मिलती है उसमें कोई कमी नहीं है। सामने की तरफ इवन शॉर्ट ड्राइवर्स को भी अच्छी खासी विजिबिलिटी मिलती है, बट साइड में जो आपको विंडोज़ मिलते हैं ना काफ़ी ज़्यादा छोटे साइज़ के हैं। अगर आप इसी सेगमेंट के बाकी गाड़ियों से इसके विंडोज़ को कंपेयर करते हो तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अंतर आपको महसूस होगा। तो इसके विंडोज़ के छोटे साइज़ होने की वजह से तो साइड में आपको उतनी बेहतर विजिबिलिटी इसमें नहीं मिल पाती है, और छोटे विंडोज़ की वजह से एरी फीलिंग भी आपको अंदर नहीं मिल पाती।
इसके बाद इसके जो रेयर सीट्स है वो भी मुझे उतने ज़्यादा पसंद नहीं आई, क्योंकि सबसे पहले उसमें थाई सपोर्ट काफ़ी कम है। सेकेंडली उसका जो बैक रेस्ट है ना वो भी मुझे उतना ज़्यादा यहाँ पर पसंद नहीं आया। तो अगर आप इस कार के साथ कहीं पर भी लॉन्ग जर्नीज में जाते हो तो पीछे बैठने वाले पैसेंजर को उतना ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस नहीं होगा। तो हाँ, यहाँ पर पीछे की सीट काफ़ी ज़्यादा बेहतर किए जा सकते थे, एटलीस्ट थोड़ा सा बेहतर थाई सपोर्ट वो ज़रूर से दे सकते थे। इसके बाद दोस्तों मुझे इस गाड़ी के हेडलाइट्स भी उतने ज़्यादा पसंद नहीं आई। अभी जो गाड़ी मैं यूज़ कर रहा हूँ वो ignis sigma variant है, तो सिग्मा वेरिएंट में आपको हैलोजन हेडलैम्प्स मिलते हैं और सिग्मा वेरिएंट से लेकर जीटा वेरिएंट में आपको सेम वही हैलोजन हेडलैम्प्स ही मिलते हैं। तो हैलोजन हेडलैम्प रात में उतने ज़्यादा बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाते इसके, क्योंकि लाइट का जो ओवरऑल थ्रो है ना वो मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। बाकी दोस्तों अगर आप इस कार का लोअर वेरिएंट ले रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसमें ज़रूर से फॉग लैम्प्स को इंस्टॉल करना, क्योंकि फॉग लैम्प से आपको अच्छी खासी विजिबिलिटी नाइट ड्राइविंग में मिलती है। एंड अगर आपकी नाइट ड्राइविंग बहुत ज़्यादा है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक एलईडी बल्ब को लगवा लो, क्योंकि काफ़ी कम कीमत में आप इसको लगवा सकते हो, वो भी शोरूम से। नहीं तो अगर आप इसको खुद से लगवाना चाहो तो आप खुद से भी इसको लगवा सकते हो। एलईडी बल्ब का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो ज़रूर से आप एक बार उसको चेकआउट कर लीजिएगा। अभी जो टॉप मॉडल में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, उसमें काफ़ी अच्छी खासी विजिबिलिटी रात के समय पर आपको मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों हाई स्पीड स्टेबिलिटी के हिसाब से भी मुझे ये उतनी ज़्यादा बेहतर नहीं लगी। अभी रिसेंटली अपने प्रोज वाले वीडियो में इसके बारे में मैंने एक्चुअल में बताया था कि 100 के स्पीड तक आराम से आप इस कार को चला सकते हो बिना किसी दिक्कत के, अच्छी खासी स्टेबल फील होती है उस स्पीड पर। लेकिन अगर आप उससे भी ज़्यादा अपनी गाड़ी को ले जाओगे तो आपको वो वाला कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा जो कि आपको टियागो, फिगो या फिर स्विफ्ट जैसी गाड़ियों में मिलता है। तो हाई स्पीड स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा बेहतर नहीं है इसकी, और इसका सबसे बड़ा रीज़न है इसका लाइट स्टीयरिंग और इसके ओवरऑल डायमेंशंस। तो इसमें आपको कोई भी एरोडायनेमिक बॉडी नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से थोड़ी सी ये अनस्टेबल हो जाती है हाई स्पीड्स में। बाकी 100 की स्पीड तक आराम से बिना किसी दिक्कत के आप इसको चला सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा जो कि है इसका डिज़ाइन। ओवरऑल गाड़ी का डिज़ाइन मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। सामने से बहुत अच्छी लगती है, साइड से भी काफ़ी अच्छी लगती है। अभी पीछे की साइड में आपको थोड़ी सी रेट्रो डिज़ाइन मिलती है जो कि काफ़ी सारे लोगों को पसंद नहीं आती। अभी मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे पर्सनली इसका पीछे का शेप वगैरह ठीक ठाक लगा, थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है। लेकिन जो टेल लैम्प है ना उसको इम्प्रूव किया जा सकता था, मतलब इसके वजह अगर वो ऐसा वाला डिज़ाइन देते तो पीछे से ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगती। इवन बम्पर में भी अगर थोड़ा सा ब्लैक ट्रीटमेंट वगैरह देते तो ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती पीछे से। तो दोस्तों इसका पीछे का डिज़ाइन है ना, ये एक्चुअल में एक छोटा सा रीज़न है इस कार के ना बिकने का, लेकिन ओवरऑल मुझे कोई इससे ज़्यादा दिक्कत नहीं है। बाकी दोस्तों ये थी सारी खामियां जिसके बारे में एक्चुअल में मैं आपको बताना चाहता था। अभी ऑफ कोर्स हर गाड़ी की तरह आपको इसमें भी थोड़ी खामियां देखने को मिलती है, बट आपको इसमें अच्छी चीज़ें भी काफ़ी सारी देखने को मिल जाती है। मैं पर्सनली इस कार से काफ़ी हद तक यहाँ पर सेटिस्फाइड हूँ। अभी तक कोई भी मेजर दिक्कत इसमें देखने को नहीं मिली है। ओवरऑल कार भी काफ़ी अच्छी है, ड्राइविंग के हिसाब से मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी एंड एक प्रैक्टिकल कार है। तो अगर आप इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हो तो आप ज़रूर से ले सकते हो। बाकी आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही आप कार को परचेज कीजिएगा। तो इसी के साथ चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो ज़रूर से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो इसी के साथ चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.